नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Timir. Indian budget setup episode number eight पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। देखते देखते हम लोग का आठ एपिसोड हो गया, आगे भी बहुत सारे एपिसोड आने वाले हैं, बस आप लोगों का थोड़ा सपोर्ट यहाँ पे होना चाहिए, तो आगे भी हम लोग बहुत सारे एपिसोड लाते रहेंगे। बाकी हम लोग यहाँ पे आप लोगों का ही भेजे गए कुछ setup को शोकेस करते हैं, अपने चैनल के ऊपर फीचर करते हैं। अगर आपको भी अपना setup यहाँ पे फीचर करना है, शोकेस करना है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पे आपको एक और वीडियो का लिंक मिलेगा, उसके अंदर मैंने पूरा डिटेल में बताया how to apply. उस वीडियो को देखो, देखने के बाद आप भी अपने setup को यहाँ पे सबमिट कर सकते हो। आने वाले एपिसोड के अंदर आपका setup भी यहाँ पे शोकेस हो जाएगा। सो जल्दी से आज के इस एपिसोड को शुरू करते हैं। Ladies and gentleman, let's Indian budget setup begin. आज का सबसे पहला setup हम लोगों को भेजा है श्री जॉय भौमिक ने। 16 साल का है, वेस्ट बंगाल के रहने वाले हैं और ये एक स्टूडेंट है। इनका जो setup है एक छोटा सा कंप्यूटर टेबल के ऊपर इन्होंने बनाया है, जो इन्होंने काफी अच्छे तरीके से वेल डेकोरेटेड एंड मेंटेन करके रखा है। अगर आप टेबल के ऊपर देखो ना तो आपको एक भी डस्ट देखने को नहीं मिलेगा। काफी अच्छे तरीके से ये मेंटेन करता है, इससे पता चलता है। और अपने setup को टाइम टू टाइम क्लीन भी करता है, तो ये काफी अच्छी बात है। एक अच्छा चीज इन्होंने ये किया है कि इनका टेबल भले ही छोटे हो, लेकिन इन्होंने अपने सीपीयू को ना टेबल के नीचे नहीं रखा, टेबल के ऊपर ही रखा है, ताकि इनका जो सीपीयू के अंदर अच्छा एयर फ्लो हो और इनका setup का लुक भी थोड़ा सा यहाँ पे एनहेंस हो। टेबल के ऊपर का केबल मैनेजमेंट भी काफी सही है। एक ही वायर दिख रहा है जो माउस का है, लेकिन सीपीयू के पीछे जो दो तीन वायर दिख रहा है ये थोड़ा सा अगर मेंटेन करता तो मुझे लगता है थोड़ा सा और भी अच्छा इनका लुक एनहेंस होता। इतना खराब भी नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा सा यहाँ पे इसको मेंटेन करना चाहिए था। तो चलो बात कर लेते हैं इनका पीसी कॉन्फ़िगरेशन की। तो ryzen 5 5600G के साथ MSI B450 Pro VDH Max का इस्तेमाल कर रहे हैं मदरबोर्ड। XPG का D30 sixteen GB का आठ आठ जीबी का दो रैम इस्तेमाल कर रहा है बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाला। स्टोरेज के अंदर पाँच सौ जीबी का Kingston NV one NVMe, power supply के अंदर एंटेक CS के पाँच सौ पचास वाटेज का power supply and finally cabinet के अंदर एंटेक NX four ten का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब अगर यहाँ पे इनका पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो डेल का 20 इंच का मॉनिटर यूज कर रहे हैं। कीबोर्ड के अंदर रेपॉन जी के 500 का mechanical keyboard, Logitech G four zero two mouse का इस्तेमाल कर रहे हैं, बॉट रॉकर्स 450 का हेडसेट इस्तेमाल करते हैं और स्पीकर के अंदर कोई भी स्पीकर इस्तेमाल नहीं करते हैं। सीपीयू की अंदर की केबल मैनेजमेंट की बात करें तो काफी अच्छे तरीके से इन्होंने केबल मैनेजमेंट करके रखा है अपने सीपीयू का, लेकिन मेरे हिसाब से ना इस कैबिनेट के अंदर और भी अच्छे तरीके से केबल को मैनेज किया जा सकता है। थोड़ा अगर आप यहाँ पे मेहनत करोगे ना तो आपका केबल मैनेजमेंट और भी अच्छा यहाँ पे हो सकता है। श्रीजॉय ने यहाँ पे मेंशन किया है अपने setup को बहुत ही रिसेंटली बनाया है सिक्स जनवरी 2022 के अंदर, और इनका इस setup का जो टोटल बजट आया ना यह है सिक्सटी थाउजेंड के आसपास। भाई अपने इस पीसी को यूज करते हैं gaming, study and animation making के लिए। अब इनका पीसी कॉन्फ़िगरेशन को देखते हुए मैं इतना बता सकता हूँ, gaming के अंदर ten eighty p low to medium setting के अंदर इनको काफी अच्छा एक्सपीरियंस मिलता होगा। भाई ने अपनी setup को बहुत ही सोच समझ के फ्यूचर प्रूफ रखते हुए काफी अच्छे तरीके से बिल्ड किया है। अब अगर बात करें सजेशन एंड इंप्रूवमेंट की तो एज सच कोई भी सजेशन मैं यहाँ पे देना नहीं चाहूंगा। इनका जो setup है काफी बैलेंस एंड फ्यूचर प्रूफ है, बट मेरे हिसाब से आपको यहाँ पे स्टोरेज का थोड़ा बहुत दिक्कत आता होगा, तो इन फ्यूचर आप एक हार्ड ड्राइव लगा लेना तो वहां पे आपका यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाकी thank you Shri Joy Indian budget setup के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए। अगला सेटअप हम लोग को यहाँ पे भेजा है कर्तव्य विसत ने, पंद्रह साल का है, दिल्ली के रहने वाले है और ये एक स्टूडेंट है। इनका सेटअप को इन्होंने एक कांच का टेबल के ऊपर बना के रखा है, जो इनका लुक को थोड़ा बहुत ही इंप्रूव करता है। बाकी इन्होंने जो बैकग्राउंड यूज किया है वो भी काफी अच्छा है। शायद से इन्होंने कस्टम वॉलपेपर का इस्तेमाल किया है पीछे बैकग्राउंड के अंदर, तो इनका लुक इन्होंने काफी अच्छे तरीके से अचीव कर रखा है। टेबल के ऊपर इन्होंने काफी अच्छे तरीके से साफ सफाई भी करता है, देखने से पता चल रहा है कोई भी डस्ट वगैरह देखने को नहीं मिलता। केबल मैनेजमेंट भी मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा काफी अच्छे तरीके से केबल को मैनेज करके रखा है। बाकी इन्होंने जो ओवरऑल लुक अचीव किया है ना, मेरे हिसाब से काफी काबिल तारीफ है। बजट के अंदर रहते हुए भी इन्होंने काफी अच्छे तरीके से अपना सेटअप को यहाँ पे बना के रखा है, जो काफी अच्छा लुक यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। इनका जो सेटअप है ना, ये अपने बेडरूम के अंदर ही एक साइड पे कर रखा है। और यहाँ पे मुझे एक बहुत ही अच्छा चीज देखने को मिला, इनका कैबिनेट के अंदर इन्होंने गणेश जी को रखा है, जो मुझे बहुत अच्छा लगा इनका सेटअप के अंदर। तो अभी बात कर लेते हैं इनका पीसी कॉन्फ़िगरेशन की। Intel core i three ten ten five F का प्रोसेसर, कलरफुल एच फाइव टेन का मदरबोर्ड, एक्सपीजी डी थर्टी बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज का आठ जीबी का रैम, ग्राफिक्स कार्ड के अंदर G T ten thirty two GB D D R five का इस्तेमाल कर रहा है। मेरे हिसाब से यहाँ पे ना इनको टी फोर हंड्रेड का इस्तेमाल करना था, बट खैर इन्होंने टेन थर्टी का इस्तेमाल कर लिया। एस एस डी के अंदर वन ट्वेंटी एट जीबी का एस एस डी का इस्तेमाल कर रहा है, हार्ड ड्राइव यहाँ पे नहीं है। गीगाबाइट का P B four fifty B eighty plus bronze certified power supply का इस्तेमाल कर रहे हैं। और फाइनली कैबिनेट के अंदर डीपकूल मैट्रिक्स फिफ्टी फाइव मेस फोर एफ का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब अगर बात करें इनकी पेरिफेरल्स की, तो मॉनिटर के अंदर 19 इंच का 1080p वाला मॉनिटर इस्तेमाल कर रहे हैं। एंटी स्पोर्ट्स के एम फाइव फोर्टी डब्ल्यू का कीबोर्ड माउस का कॉम्बो इस्तेमाल कर रहे हैं। कॉस्मिक बाइट की तरफ से एच इलेवन का यहाँ पे हेडसेट एंड जेब्रॉनिक्स का 2.1 का यहाँ पे स्पीकर का इस्तेमाल कर रहे हैं। कर्तव्य ने यहाँ पे मेंशन किया अपने इस सेटअप को बहुत ही रिसेंटली बनाया है, लास्ट मंथ पे, मतलब जनवरी या फिर फरवरी के अंदर। और इनका जो सेटअप का टोटल बजट यहाँ पे आता हुआ है 45,000 के आसपास। भाई यहाँ पे अपने सेटअप को इस्तेमाल करते हैं casual gaming and 1080p level का वीडियो एडिटिंग के लिए। 1080p level का वीडियो एडिटिंग के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आता होगा, लेकिन gaming के अंदर इनको थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज तो करना पड़ता है। पीसी के अंदर की केबल मैनेजमेंट की बात करें तो काफी अच्छे तरीके से इन्होंने केबल को मैनेज कर रखा है। और जैसे कि मैंने कहा, इन्होंने एक गणपति बप्पा का मूर्ति रखा है, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा इनका सेटअप के अंदर। अब अगर यहाँ पे इंप्रूवमेंट एंड सजेशन की बात करें तो मैं इनको हाईली रिकमेंड करूंगा एटलीस्ट टू फिफ्टी सिक्स जीबी का या फिर टू फोर्टी जीबी का एक एस एस डी या फिर एनवीएमई का इस्तेमाल करो और उसके साथ ना एक हार्ड ड्राइव का भी इस्तेमाल करो, क्योंकि आज के टाइम वन ट्वेंटी एट जीबी एकदम ना के बराबर है। आप जब विंडो डालोगे तो वहां पे फोर्टी जीबी के आसपास ले लेगा, तो आपके पास यहाँ पे स्टोरेज करने के लिए बहुत ही यहाँ पे कम स्टोरेज बचा रहेगा। I hope आपको यहाँ पे स्टोरेज का जो प्रॉब्लम है ये फेस करना पड़ता है, तो मैं आपको यहाँ पे यही रिकमेंड करूंगा, कुछ अपग्रेड करना हो सबसे पहले आप अपने एसएसडी एंड हार्ड ड्राइव को अपग्रेड करना अपने सेटअप के अंदर। I hope आपको मेरे सजेशन से कुछ ना कुछ हेल्प जरूर से होगा। बाकी thank you Kartavya Indian budget setup के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए। अगला सेटअप हम लोग को यहाँ पे भेजा है ततन ने, 21 साल का है, त्रिपुरा का रहने वाले हैं और ये एक कॉलेज स्टूडेंट है। इनका सेटअप के अंदर इन्होंने दो छोटे छोटे टेबल का इस्तेमाल किया है, कुछ एल शेप का यहाँ पे लुक अचीव करने का कोशिश किया है।
बाकी इनका जो setup है, देखने में थोड़ा बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन और भी अच्छे तरीके से यहाँ पे डेकोरेट करता ना थोड़ा सा तो यहाँ पे और भी अच्छा लुक अचीव कर सकता था। लेकिन ऑल ओवर इनका जो setup है, इतना खराब भी नहीं दिख रहा है। काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने ना इनका setup को मेंटेन करता है और क्लीन करता है। देखने से पता चलता है कोई भी डस्ट यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। केबल मैनेजमेंट भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन कर रखा है। ज़्यादा केबल यहाँ पे विजिबल नहीं है। ऑल ओवर अगर बताए बेसिक बजट के अंदर जो setup है, उस लिहाज से यहाँ पे ठीक ठाक है। अब चलो देख लेते हैं इनका पीसी का कॉन्फ़िगरेशन क्या देखने को मिलता है। ryzen 5 5600G के साथ MSI B450 M Pro VDH Max का मदरबोर्ड हाइपर एक्स फ्यूरी की तरफ़ से सिक्सटीन जीबी का टोटल रैम आठ आठ जीबी का दो दो स्टिक बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाला रैम का इस्तेमाल किया है। टू फोर्टी जीबी का साटा एस साथ ही साथ बैराकुडा वन टीबी का यहाँ पे हार्ड ड्राइव का इस्तेमाल करते हैं। कूलर मास्टर की तरफ़ से फाइव फिफ्टी वाटेज का eighty plus bronze certified power supply and finally cabinet के अंदर एमएसआई वन हंड्रेड एम का इस्तेमाल कर रहे हैं। यहीं पे अगर बात करें पेरिफेरल्स की तो एसर का नाइट्रो 22 इंच के यहाँ पे मॉनिटर का इस्तेमाल कर रहा है। ये एक वीए पैनल है। जेब्रॉनिक्स की तरफ़ से जेब के एम ट्वेंटी वन हंड्रेड का keyboard Genius G M zero four zero zero three A का माउस एक्सा ई नाइन हंड्रेड का हेडसेट स्पीकर के अंदर कोई भी स्पीकर का इस्तेमाल नहीं करते हैं और रेड गियर का यहाँ पे एक्सेल का फुल साइज़ माउस पैड का इस्तेमाल कर रहे हैं अपने setup के अंदर। यहाँ पे अगर बात करें इनके पीसी के अंदर की केबल मैनेजमेंट की तो काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने केबल को मैनेज करके रखा है। मेरे हिसाब से आज का जो सभी pc setup है, उसके अंदर one of the best cable management मुझे यहाँ पे देखने को मिला। भाई ने अपने setup को ना धीरे धीरे अपग्रेड किया है। मार्च 2021 से दिसंबर 2021 तक अपने setup को यहाँ पे धीरे धीरे अपग्रेड किया और टोटल बजट यहाँ पे जो आता है इनका setup का, वह है सिक्सटी थाउज़ेंड के आसपास। भाई अपने इस pc setup को इस्तेमाल करते हैं थोड़ा बहुत लाइट gaming, कॉलेज का प्रोजेक्ट एंड मीडिया कंजम्पशन के लिए। अब अगर यहाँ पे बात करें सजेशन एंड इंप्रूवमेंट की तो एज सच कोई भी सजेशन या फिर इंप्रूवमेंट की इनको ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल। अभी के लिए इनका जो setup है एकदम बैलेंस setup है, इनका जो काम है अच्छे तरीके से कर लेता है तो इनको ज़्यादा कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है इस setup के अंदर। बाकी thank you Titan Indian budget setup के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए। अगला setup हम लोग को भेजा है दीवाकर सरकार ने, 20 साल का वेस्ट बंगाल के रहने वाले हैं और ये एक इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है। दीवाकर ने अपने इस setup को बेडरूम के अंदर ही एक साइड पे बना के रखा है, एक छोटा सा टेबल के अंदर सिर्फ़ इन्होंने मॉनिटर को रखा है और बहुत ही बेसिक सा इनका जो setup है देखने में लग रहा है। हालाँकि ये अपने setup को काफ़ी ध्यान देता है, साफ़ सफ़ाई भी करता है, एक भी डस्ट देखने को नहीं मिलता। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो एक पेपर का इस्तेमाल कर रहा है, कोई भी माउस पैड नहीं है। तो यहाँ पे ना बजट के अंदर बहुत ही जुगाड़ू setup है इनका। लेकिन फिर भी भाई ने यहाँ पे बहुत कोशिश किया अपने setup के ऊपर एक अच्छे लुक अचीव करने के लिए। टेबल के ऊपर का केबल मैनेजमेंट के ऊपर भी ध्यान दिया है इन्होंने। ज़्यादा यहाँ पे केबल विजिबल नहीं है, जितना केबल है उसको अच्छे तरीके से इन्होंने डेकोरेट किया है। लेकिन टेबल के नीचे यहाँ पे केबल मैनेजमेंट की ज़रूरत है। मैं यहाँ पे भाई को रिकमेंड करूँगा, जो केबल मैनेजमेंट के लिए जिपर आता है ना, उसका इस्तेमाल करके टेबल का जो पहिए है उसके साथ इसको अटैच कर दो तो आपका टेबल का नीचे का केबल मैनेजमेंट भी यहाँ पे अच्छा हो जाएगा और आप और भी अच्छा लुक यहाँ पे अचीव कर पाओगे। तो अभी देख लेते हैं इनके पीसी के अंदर की कॉन्फ़िगरेशन क्या देखने को मिलता है। AMD Ryzen three twenty two hundred G का processor MSI A three twenty M A pro motherboard, आठ जीबी का बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज का रैम, गीगाबाइट की तरफ से जी टी सेवन टेन का ग्राफिक्स कार्ड। वैसे मैं इस ग्राफिक्स कार्ड को ग्राफिक्स कार्ड नहीं बोलता, मैं इसको डिस्प्ले कार्ड बोलता हूँ। जियोनिक्स वन ट्वेंटी जीबी का एस एस डी, सीगेट की तरफ से वन टीबी का हार्ड ड्राइव, पावर सप्लाई के अंदर बेसिक सा फॉन्टेक का एक पावर सप्लाई और बेसिक सा फॉन्टेक का एक कैबिनेट का इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी के साथ फॉन्टेक की तरफ से ही सिक्स हंड्रेड वी ए का एक यूपीएस का भी इस्तेमाल करते हैं। अब अगर बात करें इनकी पेरिफेरल्स की तो डेल का 22 इंच का 60 हर्ट्ज वाला फुल एच डी टेन एट्टी का मॉनिटर, लॉजिटेक की तरफ से के वन ट्वेंटी का कीबोर्ड, एक बेसिक सा लोकल ब्रांडेड माउस, रियलमी की तरफ से wireless neck band and bot की तरफ से एक वायर्ड हेडसेट का इस्तेमाल करते हैं। स्पीकर के अंदर जिंग की तरफ से 2.1 का स्पीकर एंड टेंडा की तरफ से एक वाईफाई एडेप्टर का इस्तेमाल करते हैं। भाई ने यहाँ पे मेंशन नहीं किया अपने सेटअप को किस काम के लिए इस्तेमाल करते हैं या फिर इनका सेटअप का टोटल बजट कितना है, कब इनका सेटअप को इन्होंने बिल्ड किया, ये सब कुछ भी मेंशन नहीं किया। तो एज सच मैं इसके बारे में कुछ भी बता नहीं सकता आपको। तो इनका जो सेटअप है एकदम बेसिक सा सेटअप है, इतना हाई फाई नहीं है। इनका छोटा मोटा काम के लिए इन्होंने अपने सेटअप को शायद से इस्तेमाल करते हैं। गेमिंग इसके अंदर इतने अच्छा खासा नहीं होगा, बाकी डेली का काम या फिर कॉलेज का काम इसके अंदर हो सकता है और एडिटिंग के अंदर टेन एटी पी लेवल का एडिटिंग इन्होंने कर सकता है। अब इंप्रूवमेंट एंड सजेशन की बात करें तो भाई यहाँ पे बाईस सौ जी के साथ G T seven ten graphics card का इस्तेमाल किया है, जो मेरे हिसाब से सेंसलेस है, क्योंकि देखो बाईस सौ जी के अंदर जो आपको आई जी पी मिलता है वो kind of G T seven ten से बेटर परफॉर्मेंस आपको निकाल के देता है। तो बाईस सौ जी के साथ जी टी सेवन टेन का इस्तेमाल करके परफॉर्मेंस के अंदर अपने पीसी को थोड़ा डाउनग्रेड कर लिया है। उसकी जगह अगर आठ जीबी का एक और रैम लगा लेता टोटल सिक्सटीन जीबी, तो इनको ना काफी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे मिलता। तो मेरा सजेशन यहाँ पे यही रहेगा, अपने ग्राफिक्स कार्ड को निकाल के एक आठ जीबी का एक्स्ट्रा रैम लगा लो अपने सेटअप के अंदर, तो आपको परफॉर्मेंस के अंदर थोड़ा ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को नजर आएगा। आई होप आपको मेरे सजेशन से यहाँ पे कुछ ना कुछ फायदा जरूर से होगा। बाकी thank you Diwakar Indian budget setup के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए। तो इसके साथ Indian budget setup episode number eight यहाँ पे ही खत्म होता है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। बाकी आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ कौन सा सेटअप आपको सबसे अच्छा लगा, मैं उसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक keep smiling and always be happy.